जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी एंड BankNIFTY में हमारा अगले हफ्ते के लिए क्या व्यू हो सकता है। अगर हम इस वक्त ग्लोबल मार्केट की पिक्चर देखें तो बहुत अच्छी जो है वो चीज़ें दिखाई दे रही हैं। आई थिंक 2019 के बाद पहली बार इंडिया का विक्स अमेरिका के विक्स से एक परसेंट की लीड में हमें दिखाई दे रहा है। तो बहुत सारी चीज़ें हम लोग को डेफिनेटली दिखाई दे रही हैं। इस चीज़ के ऊपर हमें किस तरीके से प्ले आउट करना चाहिए, क्या ट्रेडिंग स्ट्रैटेजीज हो सकती हैं जिनको हम प्ले आउट कर सकते हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग वन थाउजेंड लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए फ्राइडे का सेशन जो था वो रहा पूरा आईटी सेक्टर के नाम। पाँच परसेंट ऊपर आईटी सेक्टर हमें देखने को मिला, आईटी इंडेक्स, जहां पे बहुत ही ज़बरदस्त ब्रेकआउट और तेज़ी हमें देखने को मिली। एक जो गैप रेजिस्टेंस था तैंतीस हज़ार नौ सौ का, उसको जैसे ही निकाला, अब सत्रह सौ पॉइंट की तेज़ी हमें आईटी इंडेक्स में जो है वो देखने को मिली है दो से तीन दिनों में, और ज़बरदस्त तेज़ी हम लोगों को जो है वो बनती हुई आ रही है। अब डेफिनेटली हम कुछ बड़े रेजिस्टेंस की तरफ जा रहे हैं। निफ्टी में अगर हम बात करें तो कोई जो है वो रुकावट जो है वो डेफिनेटली दिखाई नहीं दे रही। I think one of the most hated bull runs अगर हम इसे बोलें तो वो चल रहा है ये, क्योंकि लोगों को कुछ समझ नहीं आ रहा है कि कहाँ पे एंट्री करें। ये बाज़ार में एक बार आपको बस एंट्री कर लेनी है सही पॉइंट पे, और उसके बाद बाज़ार जो है वो अपने आप आपको जो है वो रिवॉर्ड कर रहा है, क्योंकि ज़बरदस्त तेज़ी का माहौल इस वक्त निफ्टी आईटी में, निफ्टी में और bank nifty में बना हुआ है। बैंकिंग एंड फाइनेंशियल्स ने डेफिनेटली फ्राइडे के सेशन में अंडर परफॉर्म किया, बट ओवरऑल अगर हम स्ट्रक्चर वाइज देखें तो उनका स्ट्रक्चर भी on a weekly time frame काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है। अगर हम ओवरऑल स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो अब आगे का क्या, सबसे बड़ा सवाल ये, क्योंकि आ, सारे इवेंट हो चुके हैं, दिसंबर के हम लोग सेकंड हाफ में आ चुके हैं। दिसंबर का सेकंड हाफ जनरली जो है वो बुल्स के फेवर में नहीं माना जाता। क्यों? क्योंकि एफ आईज़ वगैरह जो होते हैं, जो बड़े फंड्स होते हैं, वो लोग पैसे को विड्रॉ करते हैं, बाहर निकालते हैं। जैसे हमारे यहाँ दिवाली होती है, उनके वहाँ न्यू ईयर वगैरह होता है, क्रिसमस होता है, तो वहाँ पे वो लोग सेलिब्रेशन वगैरह जो है वो अच्छे तरीके से करना चाहते हैं। तो छुट्टियाँ वगैरह एंजॉय करने के लिए वो लोग आई थिंक दिसंबर के सेकेंड हाफ से लेकर जनवरी आठ दस तारीख तक जो है मार्केट जो है वहाँ पे थोड़ा सबड्यूड हो जाता है।
ठीक है, ये चीज़ हमें डेफिनेटली दिखाई देती है अगर हम पिछले कुछ सालों का ट्रेंड देखें। बट क्या इस बार चीज़ें जो है वो डिफरेंट होने वाली है, क्योंकि अगर हम यूएस मार्केट का भी चार्ट लगाते हैं, डाउ ने अभी अभी लास्ट वीक ही अपना हाईएस्ट एवर वीकली क्लोज दिया है। डाउ ने जो ब्रेकआउट दिया है 36,900 का जो ब्रेकआउट है वो हमें देखने को मिलेगा। और अगर हम रेंज ब्रेकआउट भी इसको मानते हैं, एक जो अगर हम कॉमन रेंज इसको लें जहां पे बार बार जो है वो डाउ जोन्स ने सपोर्ट लिया, तो एटलीस्ट जो है यहाँ से डाउ में भी 12% की तेज़ी जो है वो देखने को मिल सकती है आगे आने वाले कुछ टाइम में। तो यहाँ से डाउ जो है चालीस हज़ार से लेकर 41,000 की रेंज में जो है वो जा सकता है अगर हम बात करते हैं तो। दूसरी चीज़ अगर हम नैस्डैक की बात करते हैं, ठीक है, नैस्डैक की अगर हम बात करें तो नैस्डैक बिल्कुल अपने ऑल टाइम हाइज के आसपास खड़ा हुआ है। जो ऑल टाइम हाइज इसने लगाए थे 2021 के बुल रन में, उन ऑल टाइम हाइज के आसपास खड़ा है जो लगभग 16,300 के आसपास हैं। नैस्डैक का पैटर्न ज़्यादा जो है वो ब्यूटीफुल हमें दिखाई देगा क्योंकि इसमें ज़्यादा डेप्थ जो है वो दिखाई दी थी। तो यहाँ से भी अगर हम मिनिमम मान के चलें तो 20 से 25% का अगर अपटिक जो है वो आता है नैस्डैक के अंदर, तो नैस्डैक भी यहाँ से कम से कम 18 से 20 हज़ार के लेवल्स की तरफ जा सकता है। अब इसमें सबसे बड़ा केवियट क्या है? सबसे बड़ा केवियट है एक्सेंचर की अर्निंग्स। नेक्स्ट वीक एक्सेंचर की अर्निंग्स जो है वो आनी स्टार्ट हो जाएंगी। वो पूरे आईटी सेक्टर ग्लोबली जो होता है उसको डायरेक्शन देता है, ठीक है। अभी बाजार के लिए या अभी जो फेड के ऑफिशियल्स हैं उनके लिए इन्फ्लेशन उतना बड़ा खतरा नहीं है, क्योंकि इन्फ्लेशन ने डेफिनेटली जो है एक रेंज में जो है वो आने का काम अभी के लिए कर दिया है। फेड ऑफिशियल्स के लिए इस वक्त सबसे बड़ा खतरा है हार्ड लैंडिंग नहीं होनी चाहिए, बिकॉज हम लोगों ने बहुत बार देखा है हिस्टोरिकली, और अगर आप हिस्टोरिकली चीज़ों को देखें तो एक चीज़ हम समझते हैं कि जो रेट हाइक्स का असर होता है वो आपको दिखाई नहीं देता, वो अचानक से जो है वो इकोनॉमी पे अटैक जो है वो असर आता है। तो डर यही है इस वक्त जो फंडामेंटल एनालिस्ट है उनका कि रेट हाइक्स का असर हमें कंपनी की अर्निंग्स में नहीं दिखना चाहिए, रिसेशनरी अर्निंग्स नहीं दिखनी चाहिए आईटी कंपनीज की। पहला साइन किसी भी देश के या किसी भी इकोनॉमी के रिसेशन में जाने का होता है वो होता है आईटी कंपनीज की अर्निंग में रिसेशन आना। और अगर ऐसा होता है, स्पेशली हाई ग्रोथ वाली कंपनीज हैं, ये हाई मेटा वाली कंपनी है, अगर इनमें जो है हम लोगों को कुछ रिसेशनरी फियर्स दिखाई देते हैं एक्सेंचर की अर्निंग्स में, एक्सेंचर के गाइडेंस में, वो पूरे आईटी सेक्टर के लिए कैटास्ट्रॉफिक हो सकता है। अब आपको इस वक्त बहुत सारे लोग बोल रहे होंगे कि आप आईटी सेक्टर लीजिए, आईटी सेक्टर में इन्वेस्ट करिए।
बट मैं यही बोलूंगा, अगर आप लोअर लेवल्स पे फंसे हुए थे, आपके भाव आते जा रहे हैं, बेस्ट केस सिनेरियो ये रहेगा कि आप निकलते जाइए आईटी सेक्टर से, क्योंकि एक बार ये एक्सेंचर की अर्निंग का ये जो एक ओवरहैंग है ना, ये निकलने दीजिए आप, उसके बाद दोबारा एंट्री कर लेना, ठीक है। ये ज़्यादा सेफ ऑप्शन होगा। हो सकता है आपके कुछ पॉइंट्स छूट जाएं, हो सकता है कुछ जो है वो रैली आपकी निकल जाए आईटी सेक्टर में दो चार पाँच परसेंट की, बट उसके बाद एटलीस्ट आपकी सेफ बेट जो है वो आईटी सेक्टर पे हो जाएगी। बट अगर एक्सेंचर ने अर्निंग्स में डिसअपॉइंट किया, कुछ रिसेशनरी फियर्स दिए, वो कैटास्ट्रॉफिक होगा, ना कि सिर्फ स्टॉक मार्केट के लिए बल्कि ओवरऑल जो है आईटी सेक्टर के लिए। तो इस चीज़ के ऊपर हमें अगले हफ्ते नज़र रखनी होगी। तो सबसे बड़ा इवेंट तो यही है आगे आने वाले कुछ दिनों में। अब किस तरीके से हम लोगों को प्ले आउट करना है निफ्टी में, ठीक है। वीकली टाइम फ्रेम अगर हम देखें, सात हफ्तों से हम लगातार ऊपर की साइड जा रहे हैं, रिकॉर्ड है, बिल्कुल है। क्या एक और हफ्ते हम लोग नहीं जा सकते? प्रोबेबली जा सकते हैं, इसकी इसमें कोई दौराय नहीं है कि एक और हफ्ते भी हम लोग जो है वो ऊपर की साइड जा सकते हैं, बट किस तरीके से जाएंगे वो देखना इंपॉर्टेंट होगा। अगर हम डेली टाइम फ्रेम चलाते हैं इस हफ्ते में, तो हम लोगों ने एक चीज क्लियर देखी कि मार्केट ने सिमिलर वही स्ट्रक्चर किया जो मार्केट ने नीचे किया था। क्या चीज? मार्केट ने पहले पॉज लिया, उसके बाद ब्रेकआउट दिया, अब दोबारा से मार्केट ने पॉज लिया और ब्रेकआउट दिया। तो मार्केट में अभी जो है वो ब्रेकआउट की शुरुआत होती हुई दिखाई दी है। बट इसका मतलब ये नहीं कि हम लोग सीधा जो है वो बाय करना स्टार्ट कर देंगे। कुछ लेवल्स में आपको नोट करवाता हूं, उसके बाद हम लोग देखेंगे। अब अगर हम लेवल्स की बात करते हैं, जो की लेवल हमारे लिए होगा वो होगा पुट कॉल रेशियो का लेवल, क्योंकि निफ्टी का अगर हम पुट कॉल रेशियो देखते हैं 21 DECEMBER की एक्सपायरी का, वो है 1.46, ओवरबॉट टेरिटरी में डेफिनेटली निफ्टी दिखाई दे रहा है पुट कॉल रेशियो वाइज। तो इसको हल्का होना पड़ेगा। अब हल्का होने के लिए हम लोग जाएंगे 15 मिनट टाइम फ्रेम पे, ठीक है। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे अगर हम जाते हैं तो हमारे लिए जो पहला लेवल बन के आ रहा है वो बन के आ रहा है 21,370 का। 21,370 का लेवल अगर जो है निफ्टी ब्रेक कर देता है तो हम लोग जो है वो शॉर्ट के बारे में सोचेंगे। 21,375 का लेवल अगर ब्रेक कर देता है तो हम लोग शॉर्ट के बारे में सोचेंगे। यहां तक का कोई भी डिप आता है आपका 21,375 तक का, वो आपके लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी। 21,375 के नीचे अगर निफ्टी जाता है तो हम शॉर्ट करने के बारे में सोचेंगे फॉर द टारगेट्स ऑफ 21,225। एक सवा सौ पॉइंट का डाउन टिक जो है हम लोगों को एक बार के लिए देखने को डेफिनेटली मिल सकता है, ठीक है। बड़ी वीकनेस हमें 21,225 के ऊपर ही देखने को मिलेगी। अब मान लीजिए गैप अप ओपन होता है तो उसको किस तरीके से प्ले करना है। गैप अप अगर ओपन होता है तो हमारे लिए एक लेवल जो है वो लेवल रहेगा 21,525 का। 21,525 जो है अगर बाजार जो है वो निकलता है तो फिर जो है बड़ा ब्रेकआउट हमें फिबोनाची पे देखने को मिलेगा। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ, 21,525 का लेवल इंपॉर्टेंट क्यों है? अगर हम वीकली टाइम फ्रेम पे जाते हैं, एक बार के लिए मैं ड्राइंग्स रिमूव कर देता हूँ, होपफुली अपने लेवल्स वगैरह जो है वो नोट कर लिए होंगे। अगर हम वीकली टाइम फ्रेम पे जाते हैं और फिबोनाची को ड्रॉ करते हैं from this highest point to this lowest point, exactly अगर हम देखें तो हम लोग 21,550 का एक बड़ा हर्डल है इसके आसपास है। अगर बाजार जो है इसके ऊपर निकलता है तो 25,400 तक जो है फिबोनाची के टारगेट्स जो है वो निकल के आ रहे हैं। बहुत बड़ा ब्रेकआउट जो है निफ्टी में हो सकता है, जो आपको पोजिशनली है मैं बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि एक हफ्ते में ही हो जाएगा, दो हफ्ते में हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। टाइम लगेगा, प्रोसेस है, कई महीने लगेंगे, बट पोजिशनली जो है आप सेटअप हो जाएंगे 25,400-500 के टारगेट के लिए। ये अपने को जो है वो ध्यान में रखना है निफ्टी के अंदर, ठीक है। अब बैंक निफ्टी की मैं बात कर लेता हूं। बैंक निफ्टी का अगर हम वीकली टाइम फ्रेम देखते हैं तो उसमें भी काफी अच्छा जो है वो ब्रेकआउट डेफिनेटली दिखाई दे रहा है। अगर हम बैंक निफ्टी में भी फिबोनाची लगाते हैं, क्योंकि आपके मन में भी एक उत्सुकता होगी कि बैंक निफ्टी का क्या टारगेट निकलता है, तो बैंक निफ्टी में भी हम फिबोनाची लगाते हैं, इसके हाईएस्ट पॉइंट से लोएस्ट पॉइंट अगर हम मैच करते हैं तो जो बैंक निफ्टी में टारगेट्स निकल के आ रहे हैं दैट इज 57,000 पोजिशनली अगर हम बात करते हैं तो 57,000 के टारगेट जो हैं वो बैंक निफ्टी में निकल के आ रहे हैं। अगर हम 48,300 एक बड़ा लेवल है उसको ब्रेकआउट देते हैं तो पोजिशनली मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। अब जनरली क्या होता है, बड़े टारगेट्स दे दे दो आप लेवल्स के ऊपर दे दो तो बहुत सारे लोग दूर की पोजीशंस बना लेते हैं, इसलिए जनरली जो है मैं बड़े टारगेट्स देने में बिलीव नहीं करता हूं। बट आज मेरे को देना पड़ा क्योंकि बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि बाजार यार बढ़ गया है, अब इससे ज़्यादा क्या ही जाएगा। ये सिर्फ मैं आपको दिखा रहा हूं कि कभी भी बाजार ज़्यादा ना बढ़ता है, ज़्यादा ना घटता है, आपकी उम्मीद से ज़्यादा बढ़ सकता है, आपकी उम्मीद से ज़्यादा घट सकता है। ये चीज़ हमेशा अपने दिमाग में रखिएगा। तो निफ्टी बैंक को किस तरीके से प्ले करना है, सिंपल है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम हम लगाएंगे। हमको एक चीज़ दिखाई दे रही है कि बैंक निफ्टी में जब तक forty seven five hundred, forty seven five hundred, से 600 की रेंज के नीचे कोई भी 15 मिनट की कैंडल क्लोज नहीं होती, हम लोग शॉर्ट नहीं करेंगे। 47,500 से 600 की रेंज के नीचे कोई भी 15 मिनट की कैंडल क्लोज होगी, वो साइन होगा हमारी वीकनेस का पहला साइन। इसके नीचे ही बड़ा क्रैकडाउन आएगा, जो आपको जैसा मैंने बोला दोबारा से एक बार के लिए फोर्टी सिक्स सेवन हंड्रेड तक जो है लेके आ सकता है। तो इसके ऊपर हम लोग नजर रखेंगे। ऑन द अपसाइड में आ, हम लोग जो है लेवल जो लेके चलेंगे वो लेके चलेंगे 48,200 से 300 की रेंज, ये आपके लिए रेजिस्टेंस का वर्क करेगी। 48,300 के ऊपर अगर bank nifty निकलता है तो डेफिनेटली हम लोग क्या करेंगे, पिवट पॉइंट्स लगाएंगे। पिवट पॉइंट से हम लोग इंट्राडे के लिए टारगेट ढूंढ सकते हैं जो हमें 48,600 और 48,800 की तरफ जो है वो लेके जा सकता है। तो इसके ऊपर हम लोग डेफिनेटली नजर रखेंगे। निफ्टी फाइनेंस की हम लोग बात कर लेते हैं। निफ्टी फाइनेंस थोड़ा ज़्यादा रेंज बाउंड था, आई थिंक इसने बहुत ज़्यादा अंडर परफॉर्म किया फ्राइडे के सेशन में। देखते हैं अब मंडे को किस तरीके से ट्रेंड जो है वो निफ्टी फाइनेंस में देखने को मिलता है। बट 21,550 से 21,575 एक बड़ा रेजिस्टेंस जो है वो निफ्टी फाइनेंस के लिए निकल के आ रहा है। अगर इसके ऊपर निफ्टी फाइनेंस निकलता है तो सिंपल है, ये रेंज जितने पॉइंट्स की थी, ये रेंज अपनी थी लगभग 200 से 250 पॉइंट की, तो 200 से 250 पॉइंट का अपमूव निफ्टी फाइनेंस में हमें लेके जा सकता है 21,775 तक। ऑन द डाउन साइड में अगर इक्कीस तीन सौ पिछहत्तर जो है वो नीचे की साइड टूटता है 21,375, तो निफ्टी फाइनेंस में हमें एक अच्छा खासा कट भी देखने को मिल सकता है, जो आपको एटलीस्ट यहां तक 21,180 तक की जगह जो है वो डेफिनेटली दिखा सकता है। तो निफ्टी फाइनेंस में ट्रेड ज़्यादा क्लियर है इंट्राडे वालों के लिए, क्योंकि रेंज इसने दो दिन से बना रखी है, रेंज आइदर साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होगी तो हमें बहुत अच्छा ट्रेंड जो है वो देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अभी तक आपने हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मोर देन 93,000 से ज़्यादा हमारे ऑलरेडी मेंबर्स हैं, आप लोग का बहुत ज़्यादा प्यार एंड सपोर्ट हमें मिल रहा है। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी लेटेस्ट अपडेट, न्यूज़, मार्केट से रिलेटेड लेवल्स जो होते हैं, चार्ट्स वगैरह होते हैं, यहाँ पे मैं शेयर करता रहता हूँ। होपफुली आपको पसंद आते होंगे। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।